जय श्री कृष्णा, राधे राधे। जब भगवान की हम पूजा करते हैं तो दिया जलाते हैं और दीपक हम सुबह शाम दोनों ही वक्त जलाते हैं। दीपक जलाते समय लाल धागे की आप बाती बनाते हैं या फिर रुई की बाती बनाते हैं, तो दोनों में से आप कोई भी बना सकते हैं। पर माना जाता है अगर आप लाल धागे की बाती बनाकर दीपक जलाते हैं तो माँ लक्ष्मी जल्दी प्रसन्न होती हैं। अगर आप वैसे तो बाती में बहुत तरह के प्रयोग करने के हैं, जैसे कि एक बाती का दीपक नहीं जलाना चाहिए। अगर आप एक बाती बनाते हैं तो सिर्फ विशेष परिस्थिति में फुल बाती ही बनता है। तो चलिए हम जानते हैं विशेष महाप्रयोग। और साथ ही अगर आपका दिया जब आप जलाते हैं पूरा बाती जलने लगे, बार-बार जलने लगे, तो इसका क्या मतलब होता है। तो पूजन के लिए अक्सर सुबह शाम जब हम दिया जलाते हैं, इससे घर में सुख शांति समृद्धि आती है, मन को शांति मिलती है। लेकिन क्या आपको पता है कि दिया जलाते समय अनजाने में कुछ गलती हो जाती है जो हमारे ऊपर भारी पड़ता है। तो जलाने के दीपक कुछ नियम हैं जिनका आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए। तो सबसे पहला तो पूजन के समय जब आप दिया जलाते हैं तो सही तरीका क्या है। देखिए, कुछ लोग सिंहासन पर दिया रखते हैं, कुछ लोग दिया किनारे पे रखते हैं, कुछ लोग नीचे रख देते हैं। लेकिन दीपक जब भी जलाएं हमेशा भगवान की तस्वीर के ठीक सामने रखें। आप सिंहासन के नीचे रख तो सकते हैं, पर डायरेक्ट ज़मीन में दीपक मत रखिए। जब भी रखिए आप थोड़ा सा अक्षत डाल कर रखिए, फूलों की पंखुड़ी रख कर रखिए या फिर किसी पत्ते या दोने पर या प्लेट में रखिए। ज़्यादातर लोग जब दिया जलाते हैं तो रुई की बत्ती का प्रयोग करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि दीपक जब आप जलाते हैं तो रुई के साथ ही आप लाल धागे का प्रयोग भी कर सकते हैं। लाल धागे की बाती सर्वश्रेष्ठ मानी गई है और कई बार दीपक थोड़ा चिपटा होता है या टूटा रहता है। लेकिन क्या आपको पता है अनजाने में अगर आप ऐसा प्रयोग करते हैं ऐसे दीपक, तो ये गलती आपके लिए भारी पड़ सकती है, अशुभ माना जाता है। क्योंकि खंडित दीपक में लौ जलाने से माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है, घर में पैसे नहीं टिकते। इसलिए अगर आपका पीतल का दिया हो, चांदी का हो या फिर कांसे का हो या मिट्टी का हो, खंडित दीपक बिल्कुल भी ना जलाएं। अगर आपको लगता है हल्का चटक गया है, उसको साइड कर दें, नहीं तो पचास रुपये बचाने के चक्कर में मुश्किल में पड़ जाएंगे आप।
दीपक जलाने के लिए समय का ध्यान रख भी रखना जरूरी है, क्योंकि बेवजह दीपक बेवक्त नहीं जलाना चाहिए। शास्त्र कहता है कि सुबह के समय दीपक हमेशा पाँच बजे से लेकर दस बजे के बीच में ही जलाएं और शाम में पाँच बजे से लेकर सात बजे के बीच में जलाएं। ये बहुत आवश्यक है। अब देखिए, शाम के समय घर के कोनों पर भी दीपक रखते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन आप दीपक कभी भी पश्चिम दिशा की ओर मत रखिए, वरना घर परिवार में मुश्किलें आ जाएगी। याद रखिए, शाम के समय पश्चिम दिशा में दीपक मत जलाइएगा, नहीं तो स्वास्थ्य संबंधी भी मुश्किल आएगी और आर्थिक मुश्किलें भी परेशान करेगी। दीपक को कभी भी इस तरह से मत रखिए कि उसकी रोशनी दक्षिण दिशा की ओर पड़े, यानी जब भी आप घर में दिया जलाते हैं तो पूरब या उत्तर रखें। धन के नुकसान और कर्ज की मुश्किलें आपको बढ़ा देगा अगर आपकी दीपक की लौ दक्षिण में है तो। दीपक को भगवान के ठीक बीचों बीच रखना है, एकदम सामने रखना है। और अगर आप घी का दिया जलाते हैं तो आप अपने बाएं हाथ की तरफ रखें, और अगर आप तेल का दिया जलाते हैं, वो सरसों तेल हो या तिल का तेल हो, आप हमेशा अपने दाहिने हाथ की तरफ रखें। जहाँ बैठे हैं ना, आप अपने पोजीशन का ध्यान रखिएगा। पूजा करते करते बीच में दीपक ना बुझे इसकी व्यवस्था करें, क्योंकि ये अशुभ माना जाता है। ये घर में परेशानियां, बीमारियां लाता है। भगवान भी अप्रसन्न होते, पूरा फल भी पूजा का नहीं मिलता। लेकिन आज हम मेरा टॉपिक है कि अगर पूरा बाती जल जाए तो क्या होता है। देखिए, सबसे पहली बात तो दीपक की लौ, पूरा दीपक आप जलाइए तो कभी भी खाली दीपक मत जलाइए। यानी कि आप जब दिया जलाते हैं तो अगर आप रुई की बाती जलाते हैं तो हमेशा दो जलाइए, फूल बाती करते हैं तो कोई बात नहीं, एक ही जलाइए। लाल धागे की बाती, उसमें तो बहुत सारे धागे होते हैं, आप दो लीजिए, पांच लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी बात, जब आप दिया जलाते हैं तो दिया एकदम से खाली मत जलाइए कि घी में आपने तेल में घी में डाल दिया बाती और जला दिया, नहीं, उसमें एक चावल का दाना ही डाल दें, पर डालें जरूर ताकि लक्ष्मी स्थिर रहे। तीसरी बात, आप देखिए दीपक की लौ पूरा ना जले इसकी व्यवस्था करें, क्योंकि ये अशुभ माना गया है। पूरा दिया का लौ जल जाना अच्छा नहीं माना, घर में बरकत नहीं होगी, सुख समृद्धि नहीं आएगी, लक्ष्मी नहीं टिकेगी और मुश्किलें आपके जीवन में बढ़ेगी एक के बाद एक। इसलिए जब आप दिया जलाते हैं तो ऐसा व्यवस्था करें कि पूरा लौ जले नहीं। क्या करेंगे? तो हमने पहले भी आपको बताया है कि जब आप दिया जलाते हैं तो एक सिक्का रखिए वहाँ पर, जहाँ पर आप दिया बाती करते हैं, आप एक सिक्का रखिए और इस सिक्के को आधा जो दीपक की लौ है वो ऊपर रहेगा और आधा दीपक का जो लौ आपने बाती ली है उसके ऊपर सिक्का रख दें, ताकि सिक्के से वो कवर हो जाए और वो पूरा जले नहीं। और इस सिक्का को आपको हटाना नहीं है, हर रोज़ इसको साफ करके आप इसी सिक्के को व्यवहार करें, सिक्का भी सिद्ध हो जाएगा। अब जैसे घर में कोई बच्चा है, नज़र लग जाता है, तो आप इस सिक्के को आप उसके नहाने के पानी में डालकर उसे नहला दे, आपके बच्चे के ऊपर से नज़र उतर जाएगा। ये बहुत सिंपल है। सिक्का को संभाल कर रखिए, रोज़ उसी को व्यवहार कीजिए। जब आप दीपक जलाते हैं तो बाती के ऊपर आप सिक्का रख दें कि आधा बाती ढका रहे और वो जले नहीं, क्योंकि देखिए रुई वाली बाती तो एक बार तो नहीं भी जलेगी, लेकिन जब आप धागे की बाती यूज करते हैं तो वो लगभग जल ही जाता है, इसलिए आपको इसका ध्यान रखना है। तो ये वीडियो आप अपनों से शेयर करें ताकि उनकी भी अगर दीपक की बाती पूरी जल जाती है तो वो भी ध्यान रखें, क्योंकि ये अच्छा नहीं माना जाता। और अपनों से शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।
हम फिर मिलेंगे।